और अब आज के दिन की सबसे विशेष बात, आज माघ मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि और रविवार का दिन है। एकादशी तिथि आज पूरा दिन पूरी रात पार करके भोर चार बजकर अड़तालीस मिनट तक रहेगी। आज Shattila Ekadashi व्रत है। आज के दिन तिल का बड़ा महत्व है। आज के दिन तिल का छह तरीकों से प्रयोग कर, किया जाता है। आपको बता दूं कि आज के दिन तिल मिश्रित जल से स्नान करने से, तिल का उपटन लगाने से, तिल से हवन करने से, तिल मिश्रित जल का सेवन करने से, तिल का भोजन करने से और तिल का दान करने का विधान है। आज के दिन तिल का मुख्य रूप से इन छह तरीकों से उपयोग करने पर माघ कृष्ण पक्ष की एकादशी को Shattila Ekadashi कहते हैं। आज के दिन भगवान विष्णु की पूजा में भी विशेष रूप से तिल का इस्तेमाल किया जाता है। आज के दिन भगवान विष्णु की पूजा करने से व्यक्ति की हर मनोकामना पूरी होती है और उसे जीवन में वैभव प्राप्त होता है। साथ ही सुख, सौभाग्य और धन धान में वृद्धि होती है, आरोग्य की प्राप्ति होती है। तो ये थी आज Shattila Ekadashi की चर्चा। और अब बात करते हैं आज के नक्षत्र की। आज शाम चार बजकर पंद्रह मिनट तक ज्येष्ठा नक्षत्र रहेगा। ज्येष्ठा नक्षत्र अठारहवां नक्षत्र है, जिसका अर्थ होता है बड़ा। साथ ही ताबीज को ज्येष्ठा नक्षत्र का प्रतीक चिन्ह माना जाता है। ताबीज को सामान्यतः लोग किसी तरह की नेगेटिविटी से अपनी रक्षा के लिए पहनते हैं। अतः ज्येष्ठा नक्षत्र के प्रतीक चिन्ह को रक्षा, सुरक्षा और प्रभुत्व के साथ भी जोड़कर देखा जाता है। ज्येष्ठा नक्षत्र का पेड़ चीड़ है। अतः जिन लोगों का जन्म ज्येष्ठा नक्षत्र में हुआ है या जिनके नाम का पहला अक्षर ना और या है, उन लोगों को आज ज्येष्ठा नक्षत्र के दौरान चीड़ के पेड़ की पूजा करनी चाहिए। इससे आपको शुभ फलों की प्राप्ति होगी। तो ये थी चर्चा आज ज्येष्ठा नक्षत्र की। और अब आज आपको बताएंगे कि नौमुखी रुद्राक्ष के दाने में किन नौ शक्तियों का वास है, साथ ही कैसे ये हमारे लिए सुरक्षा कवच का काम करता है और इसे सिद्ध करके धारण करने की सही विधि क्या है। तो आइए चर्चा शुरू करते हैं आज के दिन नौमुखी रुद्राक्ष के बारे में। रुद्राक्ष जाबालोपनिषद के अनुसार नौमुखी रुद्राक्ष के दाने में नौ प्रकार की शक्तियां निहित हैं। इस रुद्राक्ष के दाने को मां दुर्गा का वरदान प्राप्त है, जिनका अवतरण भक्तों की रक्षा हेतु नौ बार धरती पर हुआ है, धरती पर बार बार हुआ है। इनमें मां दुर्गा के नौ शक्ति स्वरूप मां शैलपुत्री, ब्रह्मचारिणी, चंद्रघंटा, कूष्मांडा, स्कंदमाता, कात्यायनी, कालरात्रि, महागौरी और माता सिद्धिदात्री शामिल हैं। पद्म पुराण और श्रीमद् देवी भागवत पुराण के अनुसार स्वयं भैरव जी भी इस नौमुखी रुद्राक्ष को आशीर्वाद देते हैं, जिससे धारक को अकाल मृत्यु से बचाता है। साथ ही भैरव जी, जिनका एक नाम काल भैरव भी है, उनके आशीर्वाद से नौमुखी रुद्राक्ष धारण करने वाला व्यक्ति हर तरह की निगेटिविटी, भय और तनाव से मुक्त होता है। यह रुद्राक्ष धारक को बलशाली और आत्मविश्वासी बनाता है। साथ ही यमदेव भी इस रुद्राक्ष को धारण करने वाले व्यक्ति की रक्षा करते हैं। बता दूं कि यमदेव को भी काल कहते हैं, अतः काल और काल भैरव दोनों ही नौमुखी रुद्राक्ष को धारण करने वाले की रक्षा करते हैं।
नौमुखी रुद्राक्ष को काल भय निवारक भी कहते हैं। साथ ही बता दूं कि नवग्रहों में नौमुखी रुद्राक्ष पर केतु ग्रह का आधिपत्य माना जाता है। अतः केतु ग्रह से संबंधित परेशानियों में नौमुखी रुद्राक्ष बेहद ही कारगर है। आपको बता दूं कि केतु ग्रह जनित दोष होने पर स्वास्थ्य के मामले में मस्तिष्क, फेफड़े, गर्भपात, गर्भधारण में कठिनाई, मिर्गी, आंख में दर्द, आंतों में दर्द या शरीर के किसी अन्य हिस्से में दर्द और त्वचा संबंधी परेशानियां सामने आने लगती हैं। अतः अगर आपको भी इस तरह की किसी समस्या से दो चार होना पड़ रहा है, अगर आपको मस्तिष्क या फेफड़ों से संबंधित कोई परेशानी है, आपको गर्भ धारण करने में किसी तरह की समस्या आ रही है, या आपको मिर्गी के दौरे पड़ते हैं, या आपको त्वचा पर कहीं जलने कटने की शिकायत है, या शरीर में किसी हिस्से में खास करके आँख और आंतों में दर्द की समस्या है, तो आपको नौमुखी रुद्राक्ष अवश्य ही धारण करना चाहिए। इससे आपको इन सभी परेशानियों से छुटकारा पाने में मदद मिलेगी। साथ ही आपको बता दूं कि यह नौमुखी रुद्राक्ष हमारी पीनियल ग्लैंड यानी पीयूष ग्रंथि को स्वस्थ रखने में भी मदद करता है। इसके अलावा महिलाओं के लिए यह नौमुखी रुद्राक्ष बहुत ही फायदेमंद है, क्योंकि महिलाएं भी शक्ति का स्वरूप होती हैं और नौमुखी रुद्राक्ष पर तो पहले से ही नौ दुर्गा नौ शक्तियों की कृपा है। ऐसे में जो कामकाजी महिलाएं हैं या जो हाउसवाइफ हैं और जो अपने घर, परिवार, पति और बच्चों को लेकर हमेशा चिंता में रहती हैं, उनके लिए नौमुखी रुद्राक्ष हर तरह से फायदेमंद है। जिन लोगों का जन्म केतु ग्रह से संबंधित नक्षत्र अश्विनी, मघा या मूल नक्षत्रों में हुआ है, उन लोगों के लिए नौमुखी रुद्राक्ष विशेष लाभ पहुंचाने वाला होता है। विशेष सिद्धि की प्राप्ति में ध्यान आदि के लिए भी नौमुखी रुद्राक्ष फायदेमंद है। इसे धारण करने से व्यक्ति का ध्यान अपने लक्ष्य पर बना रहता है। इससे व्यक्ति की इच्छा शक्ति प्रबल होती है और उसके अंदर सहन शक्ति, शौर्य और साहस का साहस का संचार होता है। साथ ही नौमुखी रुद्राक्ष को धारण करने से व्यक्ति के यश और कीर्ति में वृद्धि होती है और हर जगह उसका नाम फैलता है। इसके अलावा अगर आपको मृत्यु का भय रहता है यानी फियर ऑफ डेथ रहता है, या दूसरे लोग आपसे जलते हैं और आप पर हर समय अपनी बुरी नज़र बनाए रखते हैं, तो ऐसे में बुरी नज़र और किसी भी प्रकार के जादू टोने से बचने के लिए आपको नौमुखी रुद्राक्ष के एक दाने के साथ ही दस मुखी या ग्यारह मुखी रुद्राक्ष का एक एक दाना भी धारण करना लाभकर होता है। नौमुखी भी धारण करेंगे तो बहुत काम करेगा। ये संयोग आपकी हर तरह से रक्षा करने में सहायक होगा और आपको किसी प्रकार का भय नहीं होगा। बता दूं कि नौ, दस, दस और ग्यारह मुखी रुद्राक्ष का यह संयोग संपत्ति पाने में भी सहायक है। जिन लोगों को भूत प्रेत का भय रहता है या हर वक्त ऐसा लगता है कि आपके आसपास कोई अनजान साया मौजूद है, तो ऐसी स्थिति से बचने के लिए आपको नौ मुखी रुद्राक्ष के साथ दस मुखी और ग्यारह मुखी का संयोग बनवाकर पहनना चाहिए।
इससे आप हर तरह से परेशानी से बचे रहेंगे और आपके कॉन्फिडेंस लेवल में भी बढ़ोतरी होगी। अगर किसी को साया निश्चित रूप से फील होता है तो दो दाने आठ मुखी और एक नौ मुखी रुद्राक्ष पहनना चाहिए। जिन लोगों में एकाग्रता की कमी रहती है, अपने काम पर ठीक से फोकस नहीं कर पाते या मन में हमेशा उदासी का भाव रहता है, या जो लोग शारीरिक रूप से कमजोर होते हैं, उन्हें नौ मुखी रुद्राक्ष धारण करना चाहिए। ये उनके लिए रामबाण की तरह काम करेगा। साथ ही जो लोग मानसिक रूप से शांति चाहते हैं, जो अपने आत्मविश्वास में बढ़ोतरी करना चाहते हैं, या जो लोग आध्यात्मिक रूप से अपने आप को मजबूत करना चाहते हैं, उन लोगों के लिए नौमुखी रुद्राक्ष बेहद फायदेमंद है। इसके अलावा नौमुखी रुद्राक्ष से जुड़े दुर्गा कलाई बंध के बारे में भी बता दूं। दुर्गा कलाई बंध, अब ये सब नाम रख लिए हैं पंडितों ने कि अब दुर्गा कलाई बंध है नौमुखी रुद्राक्ष के साथ इस फटिक के मणि और दो या चार मुखी छोटे पंचमुखी रुद्राक्ष भी शामिल होते हैं। इसको भी बाएं हाथ में पहना जाता है। इसे धारण करने वाले व्यक्ति पर मां दुर्गा के आशीर्वाद से असुरक्षा के भाव से उत्पन्न होने वाले तनाव और बच्चों की पढ़ाई और जीवन साथी के भविष्य को लेकर चिंता, साथ ही परिवार के सदस्यों की सेहत को लेकर विभिन्न तरह की चिंताओं से छुटकारा मिलता है और जीवन सरलता से बीतता है। साथ ही इसे धारण करने वाले व्यक्ति को ऊर्जा, काम में गति, भय से मुक्ति और मनोबल की प्राप्ति होती है। देखो, नौमुखी रुद्राक्ष जो है वो बाईं कलाई में ही पहनना चाहिए और सबसे अच्छा स्थान उसका है ये जो बाईं कलाई, ये नौमुखी है, बाईं कल, ये कलाई बाईं है और ये नौमुखी, ये सबसे अच्छा स्थान है। अगर यहाँ नहीं पहनना चाहते आप यहाँ पहन सकते हैं या गले में पहन सकते हैं। इसको दाहिने हाथ में पहनना अवॉइड करना चाहिए। और नौमुखी रुद्राक्ष अंतश्चेतना की वृद्धि के लिए अद्भुत है। पीनियल ग्लैंड से इसका सीधा जुड़ाव होता है। इंट्यूटिव पावर्स के मामले में नौमुखी रुद्राक्ष का कोई जवाब नहीं। तो ये तो नौमुखी रुद्राक्ष से जुड़े अनगिनत लाभ की चर्चा। इसके अलावा विभिन्न विभिन्न शास्त्रों के अनुसार नौमुखी रुद्राक्ष पर मंत्र जाप की भी चर्चा कर लेते हैं। नौमुखी रुद्राक्ष की विधि पूर्वक पूजा गंगाजल, पुष्प, धूप, दीप आदि से कर, पूजा करने के बाद उसे देवी माँ और भगवान शिव का आशीर्वाद दिलाकर उस पर मंत्रों का जप करना चाहिए। आप उन मंत्रों को नोट कर लीजिए। शिव पुराण के अनुसार ओम ह्रीं नमः, मंत्र महार्णव के अनुसार ओम हुं नमः, पद्म पुराण के अनुसार ओम सुंग। इसके अलावा त्रयंबक मंत्र यानी महामृत्युंजय मंत्र ओम त्रयंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमेव बंधनान मृत्योर्मुक्षीय मामृतात्। और शिव जी के पंचाक्षरी मंत्र ओम नमः शिवाय का भी ग्यारह बार जप कर सकते हैं। और अघोर मंत्र तो इस पर जरूर पढ़ लेना चाहिए। ओम अघोरेभ्यो अथ घोरेभ्यो घोर घोरतरेभ्यः सर्वेभ्यो सर्वशर्वेभ्यो नमस्ते अस्तु रुद्र रूपेभ्यः। इस प्रकार विधि पूर्वक पूजा और मंत्र जप के बाद आप नौमुखी रुद्राक्ष को धारण करिए। आप चाहें तो इसे बाएं हाथ में धारण कर सकते हैं, चाहे तो गले में धारण कर सकते हैं या फिर अपने मंदिर में भी स्थापित कर सकते हैं। साथ ही बता दूं कि पंचमुखी दानों की जपमाला भी सुमेरु के रूप में जैसे पांच मुखी रुद्राक्ष की जप माला, देखो जप की माला और पहनने की माला अलग रखनी चाहिए। जप माला में कभी भी मतलब उसको पहनना नहीं चाहिए। अब जो जप माला होती है उसमें एक सुमेरु होता है, ताकि आप वहां तक मंत्र जप के पलट लें माला को, सुमेरु को कभी क्रॉस नहीं करते। तो कुछ लोग जो सिद्धियां प्राप्त करने के लिए जप करते हैं तो पांच मुखी रुद्राक्ष की माला नॉर्मली होती है। आप उसमें अगर नौ मुखी रुद्राक्ष का सुमेरु के तौर पे इस्तेमाल करेंगे तो आपकी इंट्यूटिव शक्तियां बढ़ेंगी, आपका फोकस बहुत स्ट्रांग हो जाएगा जिस समय आप जप करेंगे, और बहुत तेज़ी से उस जप का जो रिबाउंड है कॉस्मोस से आप उसे एब्सॉर्ब करेंगे। तो नौमुखी रुद्राक्ष से जुड़ी बाकी सारी चर्चा तो हमने कर ली, लेकिन हमने आपको ये नहीं बताया कि नौमुखी रुद्राक्ष की पहचान क्या है। हर सबसे इंपॉर्टेंट है कि उसमें नौ धारियाँ, नौ धारियाँ पड़ी होती हैं। बिल्कुल रुद्राक्ष के दानों पर प्राकृतिक रूप से नौ धारियाँ पड़ी हो, उन नौमुखी रुद्राक्ष कहलाएगा। आप इसका एक्सरे निकलवा के देख लीजिए, उस पर नौ दाने होने चाहिए। और हम आपको बार बार बताते हैं, वो जो डेंटिस्ट वाला एक्सरे है वो सबसे सस्ता होता है, आप वो करा लीजिए, उसमें पता चल जाएगा।